नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे। मैं हूं आपका होस्ट pharmacist vikas. आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों पैरों की नसों में दर्द की तीन दवाइयों के बारे में। जिन लोगों को पैरों की नसों में दर्द हो रहा है तो उसके इलाज में उपयोग होने वाली ऐसी तीन दवाइयों के बारे में हम बात करेंगे, पावरफुल दवाइयों के बारे में बात करेंगे दोस्तों, जिनका उपयोग करने के बाद में पैरों की नसों का दर्द बिल्कुल खत्म हो जाएगा। जिन लोगों को दोस्तों पैरों की नसों में दर्द रहता है, चुभन महसूस हो रही है, सूनापन हो गया है, झंझनाहट सी महसूस हो रही है और जलन हो रही है, पैरों में चलने फिरने में दिक्कत होती है, शरीर में थकान सी महसूस हो रही है, पैरों में थकान हो गई है, कमजोरी महसूस हो गई है, चलने फिरने में दिक्कत हो रही है, कोई भी काम करने का मन नहीं कर रहा है, जब भी चलते फिरते तो उस टाइम भी पैरों में दर्द होने लगता है। तो आज इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे पैरों की नसों में जो दर्द हो रहा है उस दर्द को कम करने की ऐसी तीन पावरफुल दवाइयों के बारे में हम पूरी डिटेल से बात करेंगे। भाई डॉक्टर जो है कौन-कौन सी दवाइयाँ लिखता है इस दर्द को कम करने के लिए, क्योंकि नॉर्मल पेन किलर मेडिसिन खाने के बाद में भी ये दर्द ठीक नहीं होता है। इसके लिए जो स्पेशल दवाइयाँ होती है उसी से पैरों की नसों का दर्द जो है वो ठीक होता है। सो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा, बहुत सारी जानकारी आपको मिलेगी। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो चलिए बात करते हैं पैरों की नसों के दर्द को कम करने वाली दवाइयों के बारे में। सबसे पहली जो मेडिसिन है उसका नाम है pregalin capsule. Pregalin capsule दोस्तों इसका ब्रांड नेम है और मार्केट में ऐसे नाम से मिल जाता है। इसकी जनरल इन्फॉर्मेशन देखिए इसमें क्या-क्या होता है। ये दोस्तों टोरेंट फार्मास्यूटिकल की मेडिसिन है और प्रेगलिन 75 कैप्सूल इसका नाम है। इसके अंदर सॉल्ट में देखिए क्या-क्या होता है। इसमें प्रेगाबेलिन होता है जो कि 75 मिलीग्राम होता है और इसकी जो 15 कैप्सूल की स्ट्रिप आती है दोस्तों ये तीन सौ पाँच रुपये की एम आर पी में मिल जाती है मेडिकल स्टोर पर। तो प्रेगलिन इसका नाम है, ये एक, एक प्रकार का कैप्सूल है और टोरेंट फार्मास्यूटिकल की मेडिसिन है, इसके अंदर प्रेगाबेलिन होता है। तो चलिए बात करते हैं इसके बारे में, क्या इसके उपयोग हैं, कब ये क्या काम करता है। तो इसका जो उपयोग होता है दोस्तों Nerve pain को कम करने के लिए होता है। जब भी शरीर में नसों में अगर डैमेज हो जाता है, नसों में दर्द होने लगता है, न्यूरोपैथिक पेन होने लगता है, तब ये कैप्सूल दिया जाता है। जैसे कि आपके पैरों की जो नसें हैं उनमें दर्द हो रहा है, पैरों में झंझनाहट हो रही है, सूनापन आ गया है, चुभन महसूस हो रही है, तब ये कैप्सूल दिया जाता है जो कि न्यूरोपैथिक पेन को कम करने के लिए उपयोग होता है। इसके अलावा जब भी दोस्तों हर्पीज जोस्टर हो जाता है, चाहे वो चिकन पॉक्स हो या हर्पीज जोस्टर का इन्फेक्शन होता है, तब भी शरीर में जहाँ पर भी नसें होती हैं उन नसों में दर्द होने लगता है। इसके अलावा कुछ ऐसे टाइप के सीजर हैं या जिनको मिर्गी के दौरे बोल सकते हैं, तो मिर्गी के दौरे जब भी आते हैं दोस्तों तब भी ये जो कैप्सूल है उपयोग किया जाता है। कुल मिला के जब भी शरीर में नसों का दर्द हो रहा है, चाहे वो हाथ की नस हो, पैर की नस हो, तब ये कैप्सूल दिया जाता है जो कि न्यूरोपैथिक पेन को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। बात करते हैं कैसे और कब ये जो कैप्सूल है लिया जाता है, किस प्रकार से डॉक्टर इसको खाने की सलाह दे सकते हैं। तो ये जो कैप्सूल है दोस्तों नाइट को खाने की सलाह दी जाती है।
एक कैप्सूल खाना खाने के बाद में लिया जाता है नाइट को सोते टाइम। इस प्रकार से ये कैप्सूल उपयोग किया जाता है। अब इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं दोस्तों, जैसे कि इसकी वजह से आपको उल्टी होने लग सकती है, चक्कर आने लग सकते हैं, मुंह सूखा सूखा रहने लग सकता है और नींद आने जैसी कंडीशन हो जाती है, वेट गेन भी होने लग सकता है। तो ये दोस्तों इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। ज़रूरी नहीं कि सारे ही साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिलेंगे। इसमें से उल्टी चक्कर जो है दोस्तों कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको ही देखने को मिल सकते हैं, वरना इसके अलावा कोई दूसरे साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल रहे हैं तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी है और मेडिसिन को डिसकंटिन्यू करना है। बात करते हैं दूसरी मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है Nurokind OD tablet. ये Nurokind OD tablet दोस्तों मैनकाइंड फार्मा की मेडिसिन है। इसकी जनरल इन्फॉर्मेशन देखिए। Nurokind ओडी इसका ब्रांड नेम है, मेडिकल स्टोर पर इसी नाम से मिल जाता है। मैनकाइंड फार्मा की ये टैबलेट है। सॉल्ट कंपोजिशन में देखिए, इसके अंदर मिथाइल कोबालामिन होता है दोस्तों। मिथाइल कोबालामिन के जो दूसरा नाम है उसको मी कोबालामिन भी कहा जा सकता है और ये 1500 माइक्रोग्राम में होता है। अब इसकी एमआरपी देखिए दोस्तों, मेडिकल स्टोर पर ये कितने की एमआरपी मिल जाता है टैबलेट, तो ये 187 की 10 गोली आपको मिल जाती है मेडिकल स्टोर पर। तो यहाँ पर Nurokind OD इस टैबलेट का नाम है, मैनकाइंड फार्मा की मेडिसिन है, मिथाइल कोबालामिन इसके अंदर होता है 1500 एमसीजी। चलिए बात करते हैं इसके बारे में, कब और कैसे ये काम करती है, क्या काम आती है शरीर में। तो ये जो टैबलेट है दोस्तों Nurokind OD tablet, ये मिथाइल कोबालामिन की कमी को पूरा करती है। जब भी आपके शरीर में मिथाइल कोबालामिन की कमी हो जाती है, जिसको मी कोबालामिन या विटामिन बी ट्वेल्व भी कह सकते हैं, इसकी जब कमी होती है शरीर में तो क्या होता है दोस्तों, नसों में दर्द होने लगता है, झंझनाहट सी होने लगती है, सूनापन आ जाता है, चुभन महसूस होती है। तो अगर आपके भी शरीर में नसों में दर्द हो रहा है, पैरों की नसों में दर्द हो रहा है, तो हो सकता है कि वो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी की वजह से हो। तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी को ये पूरा करती है टैबलेट। इसके अलावा आपके शरीर में क्या करती है, रेड ब्लड सेल्स और नर्व सेल्स को ये हेल्दी बनाए रखती है। इसके अलावा आपकी मेमोरी को ये इम्प्रूव करती है दोस्तों और मेंटल एनर्जी को ये शार्प करती है। तो कुल मिला के अगर आपके शरीर में मिथाइल कोबालामिन की कमी हो गई है, उसकी वजह से नसों का दर्द हो रहा है, तो उस दर्द को कम करने के लिए Nurokind OD tablet का उपयोग किया जा सकता है। और ये टैबलेट कब और कैसे खानी होती है, एक टैबलेट ये लेनी होती है दोस्तों, चाहे आप नाश्ते के बाद में ले सकते हो, खाना खाने के बाद में ले सकते हो। एक गोली लेनी होती है दिन में। और ये टैबलेट जो है दोस्तों सब लिंगुअली ली जाती है, यानी इस टैबलेट को जीभ के ऊपर रखी जाती है। तो ये जल्दी ही अपना एक्शन शो कर देती है, जैसे जीभ पे रखोगे ये फास्ट काम करेगी। तो इस प्रकार से Nurokind OD tablet को जीभ के ऊपर रखा जाता है, इस प्रकार से उपयोग की जाती है। बात करते हैं तीसरी मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है Nurokind gold RF capsule. Nurokind gold RF capsule दोस्तों इसका ब्रांड नेम है और इसकी जनरल इन्फॉर्मेशन देखिए, ये मैनकाइंड फार्मा का कैप्सूल है। सॉल्ट फॉर्म में देखिए आप, इसकी सॉल्ट में क्या क्या कंपोजिशन में दिया गया है, तो इसके अंदर दिया गया है multivitamin और मल्टी मिनरल। तो बहुत सारे इसके अंदर विटामिन दिए गए हैं, मिनरल्स दिए गए हैं जो कि शरीर में विटामिन और मिनरल्स की कमी को पूरा करते हैं। मेडिकल स्टोर पर ये कितने की एमआरपी में मिल जाता है, तो नाइन्टी नाइन रुपये की दस जो कैप्सूल है वो आपको मिल जाती है। तो मैनकाइंड फार्मा की ये मेडिसिन है, न्यूरोकाइंड गोल्ड इसका नाम है कैप्सूल का। चलिए बात करते हैं इसके बारे में क्या क्या काम ये करता है। तो जब भी आपके शरीर में दोस्तों विटामिन्स और मिनरल्स की कमी होती है तब उन विटामिन और मिनरल की कमी को ये पूरा करता है। जब भी आपके शरीर में विटामिन और मिनरल की कमी होती है तो क्या होता है, शरीर में थकान कमजोरी आ जाती है, ताकत की कमी हो जाती है। तो जब भी शरीर में विटामिन की कमी होगी, थकान कमजोरी आ जाएगी, भूख कम लगेगी, चलने फिरने में दिक्कत आती है, थकान सी होती है, कोई भी काम करते हो तो काम में मन नहीं लगता है, जल्दी ही थक जाते हो, तो शरीर में ये ताकत भरने का काम करता है, थकान कमजोरी को ये दूर करता है। तो ये जो कैप्सूल है दोस्तों ताकत का कैप्सूल है, कोई भी डॉक्टर जो है ये लिख सकता है जब भी कोई बीमारी होती है, चाहे वो नसों का दर्द हो, हाथ पैर का दर्द हो, कोई भी बीमारी होती है और कमजोरी होती है तो ये कैप्सूल दिया जा सकता है। अब बात करते हैं कैसे और कब ये कैप्सूल लिया जाता है। तो ये जो गोली है दोस्तों कैप्सूल, ये एक बार लिया जाता है खाना खाने के बाद में, चाहे आप नाश्ते के बाद में लो, खाना खाने के बाद में लो, एक गोली इसकी खानी होती है। तो इस प्रकार से दोस्तों nurokind gold RF capsule का उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों आज इस वीडियो में हमने जाना पैरों की नसों में जो दर्द हो रहा है उस दर्द को कम करने वाली दवाइयों के बारे में। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए जेनी एजुकेशन यूट्यूब चैनल।